कौन थी वो? मैं आठ मेने की प्रेगनन्ट थी और अपनी डिलीवरी के लिए अपने माई की गई थी माने मुझे फोन पर बताया घर के पीछे की तरफ जो खाली जमीन थी ना वहाँ पर एक नया कमरा बनवा लिया है इतने सालों की बाद जैसी ही अपने घर में कदम रखा कुछ अलग सा लगा मां ये घर के पीछे की तरफ नया कमरा बनवाने की क्या ज़रूरत थी? अरे बिटा घर के पीछे दूर दूर तक खाली जमीन है तेरे पापा को कई दिनों से लग रहा था कि यहाँ पर एक कमरा बनवा लेंगे तो ताजा हवा मिल जाया करेगी अब तू ये सब छोड़ और चल जल्दी से दूर पीले मां मैं थोड़ी देर में पीलूंगी आप सो जाओ मैंने दूद का गिलाज उठा कर उस खिड़की में रख दिया पता नहीं कब आँख लग दी अचानक से खिड़की के पल्लों के खड़कनी की तेज आवाज आई दूद का गिलाज धडाम से जमीन पर आगिरा जमीन पर गिरते ही दूद का रंग लाल हो चुका था मैंने खिड़की से जांकर बाहर देखा चारों तरफ धुख अंदेरा था उस अंदेरी की तरफ से कुछ आवाजें आ रही थी जैसे छूटे बच्ची आपस में खिल खिला कर मस्ती कर रहे हूँ इतनी रात को इतने गंगोर अंदेरे में बच्चों की आवाज कैसे आ रही है घड़ी में वक्त देखा तो ठीक बारा बजे थे देखकर मैं सन रह गई बुरी आत्मा और भोतों की कई कहानिया मैं सुन चुकी थी वक्त भी कुछ ऐसा ही था उपर से मैं प्रेगनेंट सुना था की ऐसे वक्त में अक्सर बुरी आत्माय औरतों का पीछा करती है तो क्या मेरी पीछी भी पसीने से तर बतर बड़ी मुश्किल से जैसे कापते हाथों से मैंने उस खिड़की को बंद किया जल्दी से जल्दी उस कमरे से बाहर निकल कर मा के पास जाने के बारे में सोचा लेकिन जैसे ही दर्वासी की तरफ बल्टी लगा कोई साया हवा की स्पीर से दर्वासी की सामने से गुजर गया तो मेरे गले में अटब कर रह गए मैं जोड से चीक कर मा को बुलाना चाती थी लेकिन वो आवास खुद मेरे कानों तक नहीं पहुच पा रही थी तो मा तथ कैसे पहुचती खिड़की के पल्ली एक बार फिर देजवा के जुटे से ध्राव कर लेकर गया और पुरी दाकत से मैं चीक पड़ी जानती थी मेरी चीक की आवास सुनकर कुछी सेकंड में मा वहाँ पहुच जाएगी लेकिन ऐसा कुछ हुआ ही नहीं मेरा कलेजर डर के मारे भटा जा रहा था आखिर मा ने मेरी आवास क्यों नहीं सुनी इतनी गहरी नीन में तो मा कभी नहीं सोती ठीक पीछे खुली हुई वो खिड़की मुझ में इतनी ताकत नहीं बची थी कि मैं पलटकर उस तरफ देख भी सकूँ हवा का एक संसनाता हुआ जोका उसी वक्त मेरे कानों से आकर टकराया लगा जैसे किसी ने दबी हुई आवास में दीरे से मुझ से कहा मैंने दोनों हाथ अपने कानों पर रख लिये और एक बार फिर ताकत लगा कर जोड़ से चीखने की कोशिश की मा पापा मेरी आवाज उस कमरे की दिवारों से टकरा कर वापस मुझे ही सुनाई दे रही थी जितनी ताकत के साथ मैंने चीखने की कोशिश की थी कुछी देर बाद उससे कहीं ज्यादा तेज और दर्दनाक चीख मुझे सुनाई देने लगी कि आवाज चीख मेरे पीछे गिड़की से आ रही थी वो आवाज मेरे कानों में पिगलते हुए लोहे की तरह गिर रही थी वोन आवाजों में हैवानियत थी वोन से किसी इंसान की नहीं है इतना मैं समझ चुकी थी काप रहे हाथों से मैंने अंधेरे में कुछ ढूडने की कोशिश की तभी अचानक मेरा हाथ बैट पर रखी टॉर्श पर पड़ा किसी तरह ताकत लगा कर टॉर्श का बटन आउन किया लेकिन ये क्या सामने दर्वासे पर त्रीन छोटी लड़कियां खड़ी हुई थी उनके हाथ में स्टेल के चमचमाते हुए चाकू थी मैं घबराकर लड़ खड़ाई और पीछे की तरह अटी लेकिन तब तक वो मेरे पास आ चुकी थी उनकी गरगन टेड़ी थी सुनाली, सुनाले क्या हुआ बेटा तो इतने डरी हुए क्यो है उट बेटा क्या हुआ हर बढ़ा कर मैंने अपनी आखे खूली देखा तो दिन निकलाया था मा मुझे जगा रही थी मेरा चहरा पूरा पसीने से लथपत था क्या हुआ पिटा तुमने कोई बुरा सपना देखा क्या मैं अभी तक अपने पूरे होश में नहीं थी वो मेरे बच्चे को मार देगी मा वो लड़की मेरे बच्चे को मैंने घवरा कर अपने पीट को चुआ सब कुछ ठीक था और वो दूद जो रात को यहां पर गिर गया था उसका रंग लाल हो गया था मा ने हसते हुए दूद का गिलास मुझे दिखाया तुमने दूद पिया ही नहीं पूरा का पूरा ऐसे ही रखा हुआ है तुमसे कहा था ना सुना लिए सेहत के लिए ला परवाई ठीक नहीं बेटा लेकिन मैंने तो सब पुछ अपनी खुली आँखों से देखा था ये सबना कैसे हो सकता है बिद करते हैं कि हमारी कहानी आपको पसंद आई होगी अगर हमारी कहानी पसंद आई तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें हमारे वीडियो को लाइक हैं हम अपने दोस्तों में सेयर करना ना भूले